पॉराडिक कथाओं में वरणित कुवानों नदी के तड़ पर इस्थित उत्तर प्रदेश का जनपत बस्ती गुरु वसिष्ट की तपवस्थली हिंदी साहित के प्रख्यात आलोचक आचारे रामचंद सुपल की जन्मस्थली आदिकाल से ही प्रेड़ना का स्रोत रहा है बस्ती के इसी पावन भूमी पर प्रेक्सिस विद्यापीट विगत दस वर्सों से उत्कृष्ट परणाम देता रहा है Educate and raise the masses and thus alone a nation is possible Reduced by this idea, Engineer Prashant Kumar Pandey led the foundation of this institute as Praksis Classes in the year 2010 which was established as Praksis Vidya Peet in the year 2013 Currently, Praksis Vidya Peet has three branches Praksis Vidya Peet Siva Colony Basti from Class 6th to 12th Praksis Vidya Peet Labna Par Basti from Playway to Class 5th Praksis Vidya Peet Rudhaali Basti from Class 1st to Class 10th Now let's make a visit of Praksis Vidya Peet दिन की शरुआत morning assembly से होती है और assembly में ही छात्र science activities perform करते हैं Assembly के बाद छात्र अपनी क्लास में पूरी एकागरता से अपने अध्यापक के मात दर्शन में अध्यान करते हैं It has been rightly said, knowledge begets in tranquillity. Praksis Vidya Peet provides noble silence, a period of silence zone, in which all the students kindle the light of knowledge. They introspect themselves. This enhances their tackling ability with the problems. The noble art is the most loved hour by the students because it helps them to self-analyze, study and clear their doubts. Let's meet with our director Mr. Prashant Kumar Pande. Praksis Vidya Peet दिन क्लास 6 से 12 तक का एक English medium UP board से affiliated residential school है और इस स्कूल में हम लोग का में जो अप्जेक्टिव होता है, जो में अदेश होता है, ये होता है कि कोई भी बच्चा जो यहां सिक्षा ग्रहन करने आवे, उसको पिजिस, कमेश्टी, मैक्स, बियोलोजी, लिट्रेचर, इन सब के जितने फंडामेंटल नॉलेज हैं, जो एक आइडियल स्टेट में बच्चे को जानना चाहिए, उसको वो सारे नॉलेज उसके अंदर एसेमिलेट कर जाएं, समाहित हो जाएं, और जब वो 12 पास करके इस स्कूल से जाने लगे, तो उसके सामने अपने भविस्ट को ले करके किसी तरीके का कोई confusion न रह जाए कि दिशाल इंजिनिंग कोलेज हो या मेडिकल कोलेज हो या नेचेल साइन्स को उसमें उसको दोखिन दाखिरा मिल जाए जिससे उसको यहां से निकलने के बाद किसी तरीके का अपने भविस्ट के प्रत, अपनी फ्यूचर के प्रत, confusion न रह एं इस तरह का हम लोगों ने प्र और बीटेक की डिग्री ले करके और विविन छेत्रों में अपनी सेवाय दे रहे हैं, समाज का परिवार का नाम दोसन कर रहे हैं, इसके अलावा इलावाद इन्वेश्टी हुआ, बीच्चू हुआ, डी यू हुआ, इन सब जगों में नेच्छल साइन्स के कोर्सेज में दा इनुवेटिव टैलेंट है, जो यहां का यंग और इनुवेटिव माइन्ड है, जो टीचर्स हैं, जो हमारी टीम है, प्रैक्सिस विद्या पीट की, वो इतने फोकस्ड और इतने प्रोफेशनल तरीके से अपने काम को अंजाम दे रहे हैं, वो एक मिसन के प्रत समर्पित ह कि जिस से जो बड़े-बड़े सहर हैं और उनके जो बच्चे होते हैं, जो छोटे सहरों के बच्चे होते हैं, किसी कारण से जो नके बीच में एक गयप रह जाता, उनके परफॉरमेंस को लेके, उस गयप को अच्छी तरीके से भर रहे हैं, बविस्व में भी हम ऐसा करते इस लाब में हम बच्चों को सी लेंगविज में प्रोग्राम बनाना सिखाते हैं जिस से उनके प्राबलम्स के बारे में सोचने समझने की छमता का विकास होता है और इस लैब में हम लोग लाइनक्स आपरेटिंग सिस्टम पे भी काम करना सिखाते हैं जो उनके आगे के कैरियर के लिए बहुत ही फायदेबंद होता है। आज के इस आदूनिक यूग में भी प्राक्सिस विद्यापीट ने गुरुकुल परंप्रा को जीवित रखते हुए एक ऐसी सिक्षप्रणाली को अपनाया है जिसकी आत्मा तो भारतिय है किन्तु दृष्टिकोन प्रगतिशील तथा विज्ञानिक है। प्राक्सिस विद्यापीट हर वर्स नए नए आयामों को छू रहा है। नोट ओनली वैनसे स्टियर ओफ देर फेस बट अलसो एक्ट एस क्योर फोर वनसेल्फ। इसी सहस्भाव से प्रेरित होकर प्राक्सिस विद्यापीट ने 2013 में प्राक्सिस एजुकेशनल ट्रस्ट की नीव रखी। तब से अब तक ट्रस्ट हर साल मेडिकल क्याम्प, फ्लट रुलीफ क्याम्प और प्लांकेट डिस्टिबूशन आधी सामाजिक आयोजन करता रहा है। तु सर्फ इंडिजेंट प्राक्सिस ना सिर्फ सामाजिक आयोजन करता है, बलकि समय समय पर प्रतिस्थित सोसल अक्टिविस्ट के द्वारा मार्कदर्शन हेतु इंट्रेक्टिव सेशन भी कंड़क्ट करता है। Moreover, the Trust select 50 students every year to promote educational outreach in unprivileged regions, and for its endeavor and contribution, Praxis Educational Trust was awarded by Genus Award in year 2019. Praxis Parivaar आपके अच्छे स्वास्त और अज्जुल भविस की कामना करता है। करता है।